हेलो जी, सत श्री अकाल, नमस्ते, सलाम वालेकुम। मेरा नाम है कुलविंदर और आज हम बात करने वाले हैं iPhone 11 के बारे में। अभी मैं रिसेंटली अपने फ़ोन को चला रहा था तो मैंने फ़्लिपकार्ट खोला तो देखा मैंने एकदम से कि iPhone11 का प्राइस जो है वो फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ आ रहा था सिक्सटी फोर जी बी वाले का। और अगर मैंने उसको खोल के देखा उसके बाद मैंने देखा कि ये तकरीबन forty thousand nine nineteen rupees का पड़ रहा है अगर आपके पास एक्सिस का credit कार्ड है तो। अगर आप सोच रहे हैं कि आपको iPhone 11 ख़रीदना था और इसका प्राइस ड्रॉप हो जाए तो इसका प्राइस काफ़ी ड्रॉप हो चुका है। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो आप ख़रीद सकते हैं। अभी ऑफलाइन इसका प्राइस जो है वो इतना अभी रिड्यूस नहीं हुआ है। अप्रॉक्सीमेटली अभी जो मार्केट के अंदर जो इसका प्राइस चल रहा है वो चल रहा है forty nine thousand nine hundred rupees और इसके ऊपर एच डी एफ सी से कैशबैक चल रहा है तीन हज़ार रुपये का, जो कि एक सौ बीस दिन के अंदर आपके अकाउंट में आता है। अगर हम कंपैरिजन करें ऑफलाइन और ऑनलाइन में तकरीबन सेवन थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस अभी आ रहा है अगर हम बेस प्राइस से डिफरेंशिएट करते हैं, जैसे कि फिफ्टी थाउजेंड और forty three thousand. iPhone 11 ख़रीदने से पहले आपको इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। iPhone 11 जो है वो फोर जी फ़ोन है, ये फाइव जी फ़ोन नहीं है। अगर आप एक फाइव जी फ़ोन की तलाश में हैं तो आपको iPhone 11 ख़रीदना नहीं चाहिए क्योंकि ये फोर जी है। आईफोन की अगर बात करें तो फाइव जी फ़ोन अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हैं iPhone 12, जो कि अप्रॉक्सीमेटली स्टोर्स पर आपको फिफ्टी फाइव थाउजेंड के करीब मिल रहा है आफ्टर कैशबैक। मेरे हिसाब से अगर आप एक लॉन्ग टर्म फ़ोन सोच रहे हैं तो आप जो है iPhone 12 को कंसीडर कर सकते हैं। अगर आपको फाइव जी की रिक्वायरमेंट नहीं है, आपके लिए कोई मायने नहीं रखता, मतलब आप फोर जी से भी खुश हैं या आपके घर पे वाईफाई है और आपके ऑफिस में भी वाईफाई है, then आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ भी काफ़ी अच्छा प्राइस आपको मिल रहा है। इस फ़ोन की खासियत है कि इसका बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है फ़ोन का और ये फ़ोन अभी भी बहुत ज़्यादा बिकता है। मार्केट के अंदर अभी भी इसका दबदबा है, बहुत सारे लोग अभी भी iPhone 11 को खरीदना चाहते हैं। सेकेंड हैंड iPhone 11 अप्रॉक्सीमेटली थर्टी टू थाउजेंड से थर्टी फाइव थाउजेंड की रेंज में मिल जाएगा। तो कैसी लगी दोस्तों आपको ये इन्फॉर्मेशन? अगर आपके लिए ये इन्फॉर्मेशन अच्छी रही हो तो वीडियो को जाते जाते लाइक जरूर करिएगा। Thank you very much to watch this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।